हेलो my dear friends, आप सभी का हमारे चैनल करंट इसी पर स्वागत है। दोस्तों हम बात करेंगे electrical Instrument and measurement अर्थात EIM के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक। EIM के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक में आज बात करेंगे moving coil instrument. इससे पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था मूविंग आयरन, आज का है दोस्तों टॉपिक moving coil instrument और इसमें हम बात करने वाले हैं आपसे परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल, अर्थात यहाँ पर बात करेंगे PMMC अर्थात परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल। इसका मतलब ये है दोस्त, जो आपका मैग्नेट यहाँ पर यूज किया जाएगा वो आपका परमानेंट होगा अर्थात स्थायी चुंबक होगा, और जो आपकी कॉइल रहेगी वो आपकी चल कुंडल अर्थात आपकी कॉइल मूवेबल रहेगी, कॉइल आपकी मूव करेगी और जो आपका मैग्नेट होगा वो स्थायी होगा। मैं आपको थोड़ा यहाँ पर दिखाना चाहूंगा। इससे पहले मैं आपको बता दूं, आपको मूविंग आयरन का डिटेल में सारी चीजें पढ़ाई गई हैं, तो आप सभी अप्लाइड मैथमेटिक्स 3 का वीडियो या फिर Digital Electronics या फिर कहें दोस्त यहाँ पर आपका EIM का सभी का playlist का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, playlist पर आप जाकर सभी वीडियो टॉपिक वाइज देख सकते हैं। ओके, आज की इस टॉपिक में डिस्कस जो कर रहे हैं वो मूविंग आयरन की बात कर रहे हैं। तो देखिए जो फिगर आपको इस प्रकार से दर्शाया गया है यहाँ पर, इसमें क्या क्या चीजें हैं इसमें ध्यान दीजिए। पहला पॉइंट, इसमें आपको दो मैग, दो स्थायी चुंबक का यूज किया गया है। यहाँ पर आप साइड साइड जो देख रहे हैं यहाँ पर ये दोनों क्या हैं, ये दोनों आपके स्थायी आपके परमानेंट मैग्नेट हैं और इन दोनों परमानेंट मैग्नेट के बीच में यहाँ पर जो इसको रखा गया है ये आपका क्या है, ये आपका मृदु लौह कोर अर्थात सॉफ्ट आयरन, ये आपका सॉफ्ट आयरन का कोर है। ये क्या है, सॉफ्ट आयरन का कोर है और इसके ऊपर, इसके ऊपर आपका एक एल्यूमिनियम की बॉबिन लगी हुई है, अर्थात ये समझिए कि एक एल्यूमिनियम की एक लेयर है, किसके ऊपर है, वो आपके सॉफ्ट आयरन कोर के ऊपर है। और इस कोर के, इस कोर में आपकी जो ये आपका एक प्रकार से ये लगा हुआ है सॉफ्ट, इसमें से आपका एक ऊपर स्प्रिंग लगी हुई है, एक आपका नीचे स्प्रिंग लगी हुई, एक ऊपर स्प्रिंग है और आपको एक नीचे स्प्रिंग लगी हुई है। स्प्रिंग का यहां पर दो कार्य है, अब इसको मैं यहां पर मेंशन करने वाला हूं। उसके पहले ये समझिए कि ये आपका जो बॉबिन है, एल्यूमिनियम की जो बॉबिन है किसकी बनी हुई है, एल्यूमिनियम की। आपका जो कोर है वो सॉफ्ट आयरन का है, कोर के ऊपर आपकी एल्यूमिनियम की बॉबिन है और उस एल्यूमिनियम की बॉबिन से एक पॉइंटर लगा है, ठीक है। एल्यूमिनियम की बॉबिन से क्या लगा है, पॉइंटर लगा है, और पॉइंटर आपका कहां पर दर्शाएगा, आपको कैलिब्रेटेड स्केल अर्थात जो आपका असांकित पैमाना है उसमें आपको दर्शाएगा कितने एम्पियर या कितना वोल्टेज है आपको यहां पर दर्शाएगा। अब पॉइंट ये आता है कि यहां पर स्प्रिंग का यूज क्या है, तो दोस्त यहां पर जो स्प्रिंग को यहां पर लगाया गया है, स्प्रिंग क्या करता है कि आपका दो काम करता है। एक तो आपके यहां से सप्लाई आप इसको देते हैं, जिस भी सर्किट में इसको आप, जैसे कि ये बल्ब है, ठीक है, और ये आपका यहां पर से ये सप्लाई, इसको आप जब सप्लाई से इसको कनेक्ट करेंगे और ये आपका मान लीजिए ये इस प्रकार से आपने कनेक्ट कर दिया, तो कितने एम्पियर यहां से आपकी करंट आ रही है, अर्थात इसमें कितनी एम्पियर आ रही है ये यहां से आपको पता चलेगा। अर्थात इसमें आपको ऊपर दोनों स्प्रिंग में ये संयोजक तार का काम करते हैं, दोनों में आप कनेक्ट कर देते हैं, एक ऊपर वाली स्प्रिंग में एक नीचे वाली स्प्रिंग में। पहला काम तो इसका हुआ कि ये आपका सप्लाई के रूप में वर्क करता है, अर्थात इससे सप्लाई दी जाती है आपके इस उपयंत्र को। दूसरा काम ये होता है दोस्त, ये आपका यहां पर कंट्रोलिंग टार्क को प्रोड्यूस करता है। पहले आपको पता है कि जो कोई भी इंस्ट्रूमेंट है उसमें पहले डिफ्लेक्टिंग टार्क होगा उसको कंट्रोल करने के लिए कंट्रोलिंग टार्क होता है। तो यहाँ पर जो यूज किया गया वो स्प्रिंग का यूज किया गया। और मैंने आपको बताया था दोस्त, कंट्रोलिंग टार्क आप दो प्रकार से, दो प्रकार से कर सकते हैं। तो कंट्रोलिंग टार्क पहला प्रकार आपका क्या होता है, पहला आप कर सकते हैं स्प्रिंग से, पहले ही आप कंट्रोलिंग टार्क प्रोड्यूस कर सकते हैं स्प्रिंग से, और दूसरा आप ग्रेविटी के माध्यम से, ग्रेविटी कंट्रोल। तो कंट्रोलिंग टार्क एक स्प्रिंग कंट्रोल से होता है, एक ग्रेविटी कंट्रोल से होता है। ओके, और उसका जो फार्मूला है, चलिए आगे चीजों को मेंशन करते हैं, ज्यादा डिटेल कर देंगे तो आपको ज्यादा यहां पर कंफ्यूजन होगा। तो बस इतना समझिए कि यहां पर जो आपका स्प्रिंग यूज किया गया है, स्प्रिंग जो यूज किया गया है, एक तो आपका सप्लाई से संयोजक तार के रूप में काम करता है, दूसरा आपका यहां पर यह कंट्रोल, कंट्रोलिंग टार्क को प्रोड्यूस करने के लिए किया जाता है। ये पॉइंटर आपका जब आगे जाएगा इस प्रकार से डिफ्लेक्टिंग टार्क होगा, इसके विपरीत दिशा में जो कंट्रोलिंग टार्क लगता है वो कौन लगाता है, वो आपका स्प्रिंग यहां पर यूज किया गया है। ओके, तो यहां पर ये सारी चीजें मेंशन की गई हैं। अब यहां पर इसके थोड़ा वर्किंग के बारे में समझेंगे, उससे पहले समझ लेते हैं कि इन्होंने कंस्ट्रक्शन के बारे में आपसे क्या कहा है, उस चीज को समझते हैं। तो पहला यहां पर कंस्ट्रक्शन के बारे में आपसे वही चीज बताया गया कि आपके उपयंत्र के अर्थात इंस्ट्रूमेंट के विक्षेपण प्रणाली आपकी स्थायी नाल चुंबक और लौह क्रोड युक्त कीलित आयताकार कुंडली से निर्मित है। बस यहां पर हिंदी जो मेंशन किया ये परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल की बात कर रहे हैं। जो आपका जो मैग्नेट है वो परमानेंट मैग्नेट है, उसको क्या किया गया है, उसके बीच में आपने आयताकार कॉइल अर्थात जो आपका इस प्रकार से है, जो आपका आयरन कोर है उसी को यहां पर कहा जा रहा है, उसको यहां पर निर्मित किया गया है। ओके, विद्युत रोधक जो युक्त बारीक तार हैं वो तार को जो कि एल्यूमिनियम की बाबिन है उस पर लपेटने से निर्मित, सुनिएगा फिर से, विद्युत रोधक मतलब इंसुलेटेड, मतलब उसमें इंसुलेशन किया हुआ आपको यहां पर जो तांबे का तार आप यूज करेंगे वो इंसुलेशन युक्त होगा। तो यहां पर क्या होगा, इंसुलेशन युक्त एक बारीक तांबे के तार को, तांबे के तार को, तांबे के तार को एल्यूमिनियम की बाबिन पर लपेटने से निर्मित वह कुंडली, यह कुंडली जो आपकी है वह कीलित धुरी पर स्थित होती है जो नाल चुंबक के ध्रुवों के बीच वर्क करती है। मतलब दोनों आपके नॉर्थ और साउथ दो पोल हो गए, उन्हीं के बीच में आपका रखा हुआ है। ओके, ये आपका कुंडली कहलाती है। इसमें आपका एक मेन पॉइंट ये है दोस्त कि चल कुंडली में जो फ्लक्स ग्रंथन होती है, मतलब फ्लक्स को बढ़ाने के लिए या फिर कहें रेडियल फ्लक्स को प्राप्त करने के लिए इनका उपयोग किसका किया जाता है, सॉफ्ट आयरन का, सॉफ्ट आयरन का यूज किया जाता है। तो सॉफ्ट आयरन का एक बेलनाकार क्रोड को इस प्रकार से स्थित किया जाता है जिससे आपको जो फ्लक्स है वो ज्यादा आपको यहां पर रेडियल फ्लक्स मिले। दूसरा पॉइंट ये है दोस्त यहां पर कि चल कुंडली क्रोड और ध्रुवों के बीच स्थित एयर गैप में गति करती है और उपयंत्र के, उपयंत्र के चलतंत्र के साथ दो कमानियां लगी होती हैं, जो चीज मैंने आपको मेंशन किया, एक आपका ये लगा हुआ है, दूसरा आपका यहां पर नीचे लगा हुआ है। बस मैं थोड़ा ओवरव्यू आपको दे रहा हूं, यहां पर चीजें वही चीज मेंशन की गई है कि इसमें दो कमानी लगी हुई हैं जो उपयंत्र के लिए नियंत्रण प्रणाली के रूप में, नियंत्रण प्रणाली, नियंत्रण के साथ साथ, नियंत्रण प्रणाली के साथ साथ आपको कुंडली में संयोजक तार, वही सप्लाई इससे कनेक्ट करने के लिए कार्य करती है, जो आपकी स्प्रिंग है। चलतंत्र के साथ लगा हुआ एक संकेतक है जो कि आपको असांकित पैमाने पर विद्युत राशि सूचित करता है। तो मैंने जो चीज यहां पर बताया कि आपका एक इस साइड में एक ये दोनों जो आपके हैं ये परमानेंट मैग्नेट है, इन परमानेंट मैग्नेट के बीच यहां पर कोर को रखा गया है जो कि आपका सॉफ्ट आयरन की है। उसके ऊपर आपकी क्या लगी हुई, इसके ऊपर जो आपका लगा हुआ है ये एल्यूमिनियम की बॉबिन या समझिए एक लेयर लगी हुई है। इसी लेयर के ऊपर पतले पतले कॉपर के वायर, इंसुलेटेड पतले कॉपर के वायर इसी के ऊपर क्या किया गया है, इसी के ऊपर लपेटा गया है, इसी के ऊपर लपेटा गया है। और जो आपका मूव करता है दोस्त, आप ध्यान रखिए, जो आपका मूव करता है वो एल्यूमिनियम के साथ आपकी कॉइल मूव करती है। ये तो आपका यहां पर फिक्स है, ये आपका क्या होता है, ये आपका फिक्स होता है। कौन, आपकी जो कोर है, जो ये आपका कोर है ये आपका फिक्स होता है। और ये जो आपकी एल्यूमिनियम की बॉबिन है इसी के ऊपर आप क्या लपेटते हैं, इसी के ऊपर पतले कॉपर के वायर को लपेटे रहते हैं, और जिससे आपका जो कॉपर का वायर है वही आपका मूव करता है, इसीलिए इसे moving coil instrument कहते हैं। ओके, तो यहां पर क्या है दोस्त, इस चीज को समझिए कि आपका दो कमानी लगा हुआ है, ये कमानी जो स्प्रिंग है, इधर दोनों आप इसे सप्लाई से इसके लिए वर्क कर सकते हैं। इधर से सप्लाई मतलब जिस भी सप्लाई, जिस भी परिपथ या जिस भी परिपथ का आपको मतलब वोल्टेज या फिर आप कह सकते हैं करंट को मेजर करना है, उसमें आप वहां पर लगा देंगे तो इससे ही आपको इस इंस्ट्रूमेंट के अंदर सप्लाई जाती है। इससे ही जैसे यहां पर जाएगा ये आपका एनर्जाइड होगा, फिर आपका ये परमानेंट मैग्नेट इनके बीच आपका वर्क करेगा। अभी वर्किंग में वो चीजें मैं आपको समझाता हूं। तो यहां पर क्या है कि आपका इस प्रकार से फिक्स है, ठीक है। अब चीजें हम यहां पर वर्किंग में भी आपको समझाएंगे। अब ये आपके दो जो मैग्नेट है, एक आपका नॉर्थ है और दूसरा आपका साउथ है, वही फिगर इस साइड में आपको दिखाया गया है, ठीक है। ये आपका नॉर्थ, ये आपका क्या है, ये आपका नॉर्थ हो गया और ये दूसरा वाला आपका साउथ हो गया। और बीच में ये सारी चीजें जो आपको दिख रही है, यहां पर जो दिख रही है दोस्त, ये जो आपको दिख रहा है ये एल्यूमिनियम का बॉबिन है, एल्यूमिनियम की जो लेयर है लगाई गई वही आपको यहां पर दर्शाया गया। और ये आपका ये गोला दिख रहा है, ये आपका ये गोला यहां पर कोर है, अर्थात ये गोला आप ऊपर से, ये आप ऊपर से देख रहे हैं, ठीक है, टॉप से देख रहे हैं, तो ऊपर से देखेंगे तो ये आपको गोला दिखेगा। और ये आपको, ये जो आप देख रहे हैं इसको, ये एल्यूमिनियम की बॉबिन, ये आपको यहां पर दर्शाया गया है, ओके। और यही आपका यहां पर मूव करता है। और ये इनके आ, आपके परमानेंट मैग्नेट और इनके बीच ये आपका क्या है, ये एयर गैप है। ये सारी चीजें यहां पर मेंशन है। अब देखिए यहां पर जो सप्लाई है प्लस माइनस जो आप देख रहे हैं, ये एक स्प्रिंग ऊपर वाले को प्लस को देंगे और नीचे वाले को माइनस, या ऊपर वाले को माइनस नीचे वाले को प्लस। मेरा सिंपल सा कहने का वे ये है, जो आपको सप्लाई दे रहे हैं वो स्प्रिंग से ही आप कनेक्ट कर रहे हैं। किससे कनेक्ट कर रहे हैं, स्प्रिंग से ही आप यहां पर कनेक्ट कर रहे हैं। तो एक स्प्रिंग से आप प्लस कनेक्ट कर देंगे, एक स्प्रिंग से आप माइनस कनेक्ट कर देंगे। तो इस प्रकार से आपके इंस्ट्रूमेंट में सप्लाई आपको मिलेगी, फिर आपको मेजर करेगा करंट कितनी है या voltmeter है तो वोल्टेज आपको बताएगा। अब चलिए वर्किंग को समझते हैं। देखिए दोस्तों, वर्किंग में क्या आपसे बताया गया कि जब मीटर को परिपथ से जोड़ा जाता है तो उसकी कुंडली से विद्युत धारा प्रवाहित होती है।
जिस भी आप मीटर, जो भी आप मीटर का यूज यहाँ पर कर रहे हैं, एम पी ए मीटर है या फिर आपका ए मीटर यूज कर रहे हैं या वोल्ट मीटर, जब आप उसकी सप्लाई से आप कनेक्ट करेंगे तो आपकी कॉइल में विद्युत धारा प्रवाहित होगी। कहाँ कॉइल, यहाँ आप जो प्लस माइनस देख रहे हैं इसी को आप जिस परिपथ में कनेक्ट करना चाहते हैं, अर्थात यहाँ पर जैसे कि है ये आपका क्या है दोस्त, ये मान लीजिए बल्ब लगा हुआ है, ओके, और ये आपकी प्लस, ये आपका और ये आपका माइनस, इस प्रकार से इससे आपका कनेक्ट है और यहाँ पर आपका बल्ब लगा हुआ है। तो हमको मेजर करना है कि कितने एम्पियर की करंट आपकी फ्लो हो रही, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, इस परिपथ में इसको आप कनेक्ट कर देंगे। जब आप इस परिपथ में कनेक्ट कर देंगे, यहां पर दोस्त आपसे ये कहा गया कि आपकी कॉइल में धारा प्रवाहित होगी, तो कॉइल कहां पर है, कॉइल आपके ये आपका कोर है, कोर के ऊपर एल्यूमिनियम की बॉबिन अर्थात एक प्रकार की लेयर है, उसके ऊपर आपका क्या लगा हुआ है, उसके ऊपर आपका तांबे की वायर को लगाया गया है। तो उसके ऊपर जो तांबे की वायर को लगा, अब दोस्त यहां पर करंट आपके कॉइल में जब फ्लो होगी तब आगे क्या होगा, आगे यहां पर आपको यह चीज मेंशन किया गया, चूंकि कुंडली को स्थायी चुंबक के चुंबकीय क्षेत्र में रखा गया है और उसके चालकों से विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। ध्यान दीजिएगा, यहां पर जो आपकी कॉइल है उसको कहां रखा गया, परमानेंट मैग्नेटिक, परमानेंट जो आपका मैग्नेट है उसके मैग्नेटिक फील्ड में रखा गया है, और जो आपकी कॉइल, कॉइल है उसके कंडक्टर से आपकी क्या फ्लो हो रही है, करंट। तो यहां पर होता क्या है कि आपके कॉइल में दोनों ओर यांत्रिक बल के कार्य करने के कारण चल कुंडली जो moving coil है वो अपनी कीली पर विक्षेपित होती है। समझिएगा, यहां पर होता क्या है दोस्त, आपकी जो कॉइल यहां पर है जो कि एल्यूमिनियम का बॉबिन अर्थात कह सकते हैं एल्यूमिनियम की लेयर के ऊपर एल्यूमिनियम तांबे की जो, जो कॉपर की पतली आपकी वायर इंसुलेटेड को लपेटा गया है इसके ऊपर, उसमें जब आपका इस स्प्रिंग के माध्यम से यहां पर दोनों में, यहां पर इस पूरे स्प्रिंग में, ये स्प्रिंग आपकी है दोनों, इससे आपका जब इस कॉइल में करंट फ्लो होगी तो ये कॉइल आपकी एनर्जाइड हो जाएगी और इस दोनों साइड में ये है क्या, ये परमानेंट मैग्नेट है, इनका आपका दोनों का क्या है, मैग्नेटिक फील्ड। आप देखिए नॉर्थ साउथ आपके मैग्नेट है और आपकी मैग्नेटिक फील्ड कैसे चलती है, नॉर्थ से साउथ। तो यहां पर जो मैग्नेटिक फील्ड है इसमें जब आपकी कॉइल क्या हो गई, ये आप में जब किसी कंडक्टर में, आपको पता है जब किसी कंडक्टर में करंट फ्लो होती है तो वो एनर्जाइड हो जाती है और यहां पर जो कॉइल है उसमें करंट फ्लो हो रही है, इससे उसके चारों तरफ भी क्या हो जाएगा, एक मैग्नेटिक फील्ड बन जाएगा। तो सिंपल सा यहां पर आपने क्या समझा कि आपका यहां पर मैग्नेटिक फील्ड के बीच में आपकी यहां पर करंट कैरिंग कॉइल यहां पर है, इसके कारण क्या होता है कि इस दोनों के कारण इस करंट कैरिंग कॉइल पर एक फोर्स लगता है और ये जो आपके फोर्स होते हैं यहां पर ध्यान दीजिए, यहां पर आपके इस कुंडली पर दोनों ओर यांत्रिक बलों के कार्य करने के कारण जो आपकी moving coil है वह अपनी कीली से विक्षेपित मतलब डिफ्लेक्ट हो जाती है, घूम जाती है, जिससे आपका विक्षेपण बल आघूर्ण द्वारा विक्षेपित बल चल कुंडली के विक्षेपित होने से उसके साथ लगी कमानियां में घुमाव आ जाता है। मेरे दोस्त यहां पर आपसे कह रहा है कि डिफ्लेक्टिंग टार्क द्वारा विक्षेपित चल कुंडली मतलब यहाँ पर जब आपके इस magnetic field, permanent magnetic field में जो आपकी कॉइल यहाँ पर लपेटी इसमें रखी है, उसमें जब करंट फ्लो होगी तो वो भी आपका एक मैग्नेट का फॉर्म बन जाएगी, उसके चारों तरफ भी मैग्नेटिक फील्ड होगा और इन दोनों के बीच प्रतिक्रिया होने के कारण दोनों यहाँ पर बल आपका आता है, बल से आपका टार्क आता है और जो आपका टार्क आता है वो आता है डिफ्लेक्टिंग टार्क, जो क्या करता है पॉइंटर को आगे की तरफ ले जाता है। पहले क्या करता है, ये पॉइंटर को आगे इस प्रकार से अरेंजमेंट किया जाता है। ओके, ये सारी चीजें अरेंजमेंट रहती है। जो आप पॉइंटर देख रहे हैं ये आगे की तरफ जाएगा। यहां पर क्या है, ये जो आपका बॉबिन है ये आपका ये जो है ये आपका मूव करने लगता है। इसमें फोर्स जब आपका लगेगा, मैग्नेटिक फील्ड में प्रतिक्रिया होगा तो उनके बीच आपका फोर्स जो लगेगा उससे आपका इसमें क्या आ जाएगा, इसमें आपका टार्क आ जाएगा। और टार्क जैसे ही आएगा इस पॉइंटर को आगे की तरफ टीडी डिफ्लेक्टिंग टार्क के कारण ये आगे आपका घुमा देगा। और इसी के विपरीत अब यहां पर जैसे ही आपका ये डिफ्लेक्टिंग टार्क आगे की तरफ घुमाएगा तो आपके जो स्प्रिंग होती है वो ऐसे अरेंजमेंट किया जाता है, इसके आगे जाने से ही आपके जो स्प्रिंग दोनों है इसमें घुमाव आने लगता है। जैसे आपका घुमाव आएगा तो स्प्रिंग क्या करता है, इसको इस साइड में अर्थात इसके विपरीत दिशा में, इसके विपरीत दिशा में कंट्रोलिंग टार्क, इसके विपरीत दिशा में डिफ्लेक्टिंग टार्क के विपरीत दिशा में कंट्रोलिंग टार्क लगने लगता है। टीडी आपको आगे की तरफ लगता है और इसी के विपरीत दिशा में टीसी लगता है। किसके कारण, स्प्रिंग के कारण, जो दोनों स्प्रिंग का यूज यहां पर किया गया है। तो ये कंट्रोलिंग टार्क इसको पीछे करता है। जितना ज्यादा आपका डिफ्लेक्टिंग टार्क आगे बढ़ेगा उतना ज्यादा कंट्रोलिंग टार्क बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि आपकी स्प्रिंग जो है वो आपकी लगातार वहां पर कंप्रेस, कंप्रेस होती जाएगी, अर्थात वो आपकी क्या हो जाती जाएगी, वहां पर छोटी उसको होती जाएगी, उसको वो दबाता जाएगा। कौन? ये आपका डिफ्लेक्टिंग टार्क। डिफ्लेक्टिंग टार्क बढ़ेगा तो इसकी विपरीत दिशा में होने के कारण स्प्रिंग आपकी वहां पर कंप्रेस होगी और जितनी ज्यादा कंप्रेस होगी उतनी ज्यादा उसमें कंट्रोलिंग टार्क होगा। और यहां पर क्या होगा कि जब कंट्रोलिंग आपका डिफ्लेक्टिंग बढ़ेगा तो कंट्रोलिंग बढ़ेगा। कंट्रोलिंग क्या करता है, इसको कंट्रोल करता है आगे जाने के। जहां जितनी आपके उस सर्किट में या उस परिपथ में जितनी करंट आपकी फ्लो हो रही है उसको अगर ammeter से आप मेजर कर रहे हैं तो कितनी जितनी करंट होगी उसी पॉइंट पर, मान लीजिए आपकी थ्री एम्पियर करंट है तो आपका पॉइंटर जो है यहां से जाकर आपका, आपका पॉइंटर जो है आपका थ्री एम्पियर पर जाकर रुक जाएगा। तो जब आपका रुक रहा है तो उस कंडीशन में आपकी जो डिफ्लेक्टिंग टार्क है और जो कंट्रोलिंग टार्क है उस कंडीशन में आपका डिफ्लेक्टिंग और कंट्रोलिंग दोनों इक्वल होते हैं। वहां पर टीडी और टीसी क्या होते हैं, इक्वल। लेकिन एक और आपका वहां पर टार्क की जरूरत पड़ती हो जो होती है आपका डैम्पिंग टार्क। चूंकि जब आपका थ्री एम्पियर पर जाता है तो टीडी कहता है मैं ज्यादा हूं, टीसी कहता है मैं ज्यादा हूं। तो इसी में क्या होता है कि आपका जो ये आपका है पॉइंटर, ये आपका कंपन करता रहता है। आप देखेंगे घर पर voltmeter ammeter में आपका जो आ, वो आपका संकेतक होता है, पॉइंटर होता है, वो आपका इस प्रकार से मूव करता है। जब आपकी हाई वोल्टेज आती है या सिंपल वोल्टेज भी आती है तो आपका मूव करता है। तो वहां पर क्या दिक्कत होता है, ये समझिए कि आपके इंस्ट्रूमेंट में डैम्पिंग टार्क वो सही से नहीं मिल पा रहा है, तो उसी को खत्म करने के लिए डैम्पिंग टार्क का यूज यहां पर किया जाता है। और वो किससे मिल रहा है, वो ईडी करंट। हमने आपको डैम्पिंग टार्क तीन बताया था, एक आपका होता है एयर फ्रिक्शन क्या होता है, एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग आप उससे कर सकते हैं। दूसरा आपका होता था दोस्त फ्लूइड फ्रिक्शन, पहला आपका एयर फ्रिक्शन, दूसरा आपका यहाँ पर फ्लूइड फ्रिक्शन होता था, तीसरा आपका होता था ईडी करंट या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन से आप डैम्पिंग टार्क को प्रोड्यूस करते थे। ये आपके डैम्पिंग टार्क को प्रोड्यूस करने के तीन है, एयर फ्रिक्शन या फिर फ्लूइड फ्रिक्शन या फिर आप कह सकते हैं ईडी करंट या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, इसी ईडी करंट को ही कहते हैं। ओके, तो इस प्रकार से यहां पर क्या यूज किया गया, यहां पर ईडी करंट का यूज किया। क्यों? क्योंकि यहां पर जो आपका इसी के माध्यम से जो आपने कोर यूज किया है, इसी के माध्यम से यहां पर आपको डैम्पिंग टार्क, इसी में आपको ईडी लॉसेस होगा, तो ईडी से लॉसेस से आपका यहां पर आपको क्या मिलेगा, डैम्पिंग टार्क मिलेगा। चीजों को आगे मेंशन करते हैं, ओवरव्यू आपको समझ में आ गया होगा। यहां पर दोस्त आप देख सकते हैं उपयंत्र की भंवर धारा जो आपकी होती है अवमंदन प्रणाली उसके चलतंत्र को उस स्थिति पर शीघ्रतापूर्वक रोक देती है। अवमंदन प्रणाली का मतलब आपका डैम्पिंग टार्क जो होता है, किससे आपका उत्पन्न होता है, यहाँ पर डैम्पिंग टार्क आपका ईडी करंट से होता है। ईडी करंट जो आपके, जो आपने कोर यूज किया उसमें ईडी करंट लॉस होगा, उसके माध्यम से आप ईडी करंट के माध्यम से यहाँ पर डैम्पिंग टार्क को लाएंगे। तो आपको डिफ्लेक्टिंग सबसे पहले आएगा, फिर उसको कंट्रोल करने के लिए कंट्रोलिंग, और जो आपका पॉइंटर एक स्थान पर वहां पर पहुंचने के बाद एक स्थान पर रुक नहीं रहा है, अर्थात इस प्रकार से कंपन कर रहा है, उस खत्म करने के लिए, उस अवमंदन को खत्म करने के लिए आपका डैम्पिंग टार्क को लाया जाता है। डैम्पिंग टार्क आपका ईडी करंट के माध्यम से वहां पर आता है और वो शीघ्रतापूर्वक आपको शीघ्रतापूर्वक पॉइंटर को आपको रोक देता है। आप यहां पर देख सकते हैं ये कंडीशन तब बनती है जब आपका वहां पर डिफ्लेक्टिंग टार्क और कंट्रोलिंग टार्क, ये आपके टीडी और टीसी, यहां पर अब मैं टीडी टीसी लिख रहा हूं, आप यहां पर टाउ डी और टाउ सी लिख सकते हैं। क्योंकि मैं फिजिक्स में यहां पर चीजें आपको डिफ्लेक्टिंग, जब आप टार्क पढ़ते थे तो वहां टी लिखते थे, वही आदत पड़ चुकी है, ठीक है। आप यहां पर tau D equal to tau C इसको लिख सकते हैं। ओके, आपकी बुक्स में यही सारी चीजें मेंशन है, tau D equal to torque, tau D equal to tau C, अर्थात कंट्रोलिंग और डिफ्लेक्टिंग आपके दोनों इक्वल होंगे इस कंडीशन में। तो यहां पर आपका बनेगा क्या, यदि आपकी उपयंत्र में आई एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है, सुनिएगा, आपके चल कुंडली, चल का मतलब जो आपकी मूविंग कॉइल है, कहां पर हमने आपको बार बार कहा ये आपकी दोनों स्प्रिंग जो यूज की गई है, इसी यही आपके सप्लाई का यहां पर कार्य कर रही है, आपका सर, आ, सर, सप्लाई मतलब सर्किट होगा, ठीक है, जहां से आप कनेक्ट कर रहे हैं उसी में ये उपयंत्र जब कनेक्ट करेंगे, किससे कनेक्ट करेंगे, दोनों स्प्रिंग से कनेक्ट, और जब स्प्रिंग से कनेक्ट करेंगे इसी के माध्यम से यहां पर करंट आएगी, और करंट कहां पर आएगी, आपका कोर है, कोर के ऊपर आपका क्या है, एल्यूमिनियम की बॉबिन है, बोले तो एक लेयर है एल्यूमिनियम की, उसके ऊपर क्या है, उसके ऊपर आपकी तांबे की वायर कह सकते हैं, तांबे की वायर, इंसुलेटेड वायर आपकी क्या है, इसके ऊपर लपेटी हुई है, उसी में जैसी करंट फ्लो होती है वो आपका एनर्जाइड होने की एक मैग्नेटिक आपका क्षेत्र बनाता है, एक मैग्नेटिक फील्ड बनता है, और ये दोनों साइड में परमानेंट ये मैग्नेट रखे हुए हैं, परमानेंट मैग्नेट, ये भी आपके मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं। दोनों आपके, आपकी जो कॉइल है उसमें भी एक मैग्नेट आ गया और ये भी आपके ऑलरेडी परमानेंट मैग्नेट है, तो दोनों के बीच आपका मैग्नेटिक फील्ड में प्रतिक्रिया होने से फोर्स आता है, फोर्स लगने से आपका यहाँ पर ज़्यादा टार्क, टार्क के बाद क्या आता है, फोर्स के बाद क्या आता है, टार्क। चूंकि इसको घुमाव है, कोई भी घुमाव चीज़ होती है उसमें क्या आता है, टार्क। आप साइकिल से कहीं, कहीं पर चलाई करते हैं या चढ़ाई करते हैं या चलते हैं तो आप जब पैंडल को घुमाते हैं तो वहाँ पर टार्क का यूज, फोर्स तो रहता है लेकिन उससे टार्क कहते हैं, चूंकि टार्क जो आपका होता है वो T equal to F into R होता है। ओके, लंबवत परपेंडिकुलर लेंथ पे डिपेंड करता है। अब देखिए दोस्तों, वही चीज़ कहा गया कि आपकी जो उपयंत्र इंस्ट्रूमेंट में आई एम्पियर की जब करंट फ्लो हो रही है उस कंडीशन में आपके डिफ्लेक्शन मान लीजिए डी होता है, डिफ्लेक्शन कितना होता है, डी होता है। अब यहाँ पर विक्षेपण आघूर्ण अर्थात यहाँ पर विक्षेपण मतलब डिफ्लेक्टिंग टार्क जो है टाउ डी आपका आई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। जितनी ज़्यादा आपकी करंट फ्लो होगी, सिंपल सी बात है, आप जो सर्किट में लगाए हैं उसमें कितनी करंट फ्लो हो रही, जितनी करंट आपकी फ्लो होगी उसी प्रकार से आपका पॉइंटर आगे की तरफ क्या करेगा, मूव करेगा। तो जो आपका मूव करने का मतलब डिफ्लेक्टिंग टार्क किस पे डिपेंड कर रहा है, आई पर। आपकी दोस्तों डिफ्लेक्टिंग के बाद आपका आया कंट्रोलिंग टार्क। आपको पता है जब डिफ्लेक्टिंग आएगा कंट्रोल करने के लिए आपका क्या आएगा, कंट्रोलिंग टार्क। तो कंट्रोलिंग टार्क जो आपका होता है जिसे आप टाउसी से डिनोट करते हैं, tau C directly proportional theta. इसका मतलब क्या हुआ, थीटा आपका डिफ्लेक्शन, जितना ज़्यादा आपका ये पॉइंटर है, ये पॉइंटर आपका है, जितना ज़्यादा आपका डिफ्लेक्ट करेगा, डिफ्लेक्शन का मतलब आपका क्या हुआ, ये आपका जो जीरो पर था मान लीजिए वन पर पहुंच गया, तो इनके बीच जो एंगल आपका बन रहा है वो थीटा क्या है, डिफ्लेक्शन एंगल हुआ। तो जितना ज़्यादा आपका डिफ्लेक्ट करेगा उतना ही ज़्यादा आपका टाउसी अर्थात टार्क उतना ही ज़्यादा हुआ। तो आपका जो कंट्रोलिंग टार्क है वो किस पर डिपेंड कर रहा है, वो आपके थीटा पर, डिफ्लेक्शन एंगल पर डिपेंड कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ दोस्त कि जब आपका ये आपका जो पॉइंटर है, ऐसे समझिए यहाँ पर आपका ये क्या है, ये आपका ये पॉइंटर है, ये पॉइंटर आपका आगे की तरफ यहाँ भी जीरो पर है। ओके, अब यहाँ पर मान लीजिए फोर पर आ गया, तो ये क्या किया, आगे जब मूव किया तो यहाँ पर पहले टाउ डी लग रहा है, उसको कंट्रोल करने के लिए टाउसी जो लग रहा है, टाउसी का मतलब आप समझिए, टाउसी जो आपको कंट्रोलिंग टार्क लग रहा है वो किस पर डिपेंड करेगा, वो आपका यहाँ पर जितना आगे आपका मूव करेगा उतना ज़्यादा आपकी स्प्रिंग क्या करेगी, उतनी ज़्यादा स्प्रिंग में घुमाव होगा, स्प्रिंग उतनी ज़्यादा कंप्रेस होगी, और जितना कंप्रेस होगी उतने उतने ज़्यादा टार्क प्रोड्यूस होगा। तो क्या करेगा, किस पे डिपेंड कर रहा है, आपके एंगल पर, जो आपका यहाँ पर विक्षेप हो रहा है, इसके बीच जो आपका एंगल बन रहा है, डिफ्लेक्शन हो रहा है, उस पर डिपेंड कर रहा है। कौन डिपेंड कर रहा है, जो टीसी कहें या फिर आप अपनी लैंग्वेज में कहें tau C is directly proportional theta. पहला पॉइंट ये आपका हुआ, जो डिफ्लेक्टिंग होगा टाउ डी, वो आपके टाउ डी आपके आई करंट पर डिपेंड करता है और टाउ सी आपके थीटा पर डिपेंड करता है। दोनों अलग अलग चीज यहाँ पर है। ओके, तो और दूसरा पॉइंट, अगर हम संतुलन की बात करें तो टाउसी अगर आपके दोनों इक्वल होते हैं, इसका मतलब क्या हुआ यहाँ पर दोस्त, तो दोस्त बैलेंस कंडीशन में आपका tau C equal to tau D होगा। क्या होगा? टाउ सी मतलब डिफ्लेक्टिंग और कंट्रोलिंग टार्क दोनों क्या होंगे? इक्वल। जब आपके दोनों इक्वल होंगे तो आपको पता हमने क्या बताया, tau D is directly proportional I, और जो आपका ये तो आई पे डिपेंड करता है, जो टाउ सी है वो आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल थीटा। तो ये दोनों जब आपके बराबर होंगे तो आपका आई और थीटा भी एक दूसरे के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। सिंपल सी बात है। अभी आपके ये और टाउ सी और टाउ डी दोनों बराबर होंगे और इसके बराबर ये है आई और इसके बराबर आपका थीटा है, तो आपके इस प्रकार से आपका theta is directly proportional I, अर्थात यहां पर आपका जो निकला कंक्लूजन आपका निकला वो आपका थीटा आई पर डिपेंड कर रहा है। मेरे दोस्त अगर आपके इंस्ट्रूमेंट में आपकी आई करंट फ्लो हो रही है तो डिफ्लेक्शन एंगल किस पे डिपेंड करेगा? आपकी आई जो करंट फ्लो हो रही है। तो यहां पर आपको ये चीज मिला कि theta is directly proportional I. और सबसे इंपॉर्टेंट यहां पर आपको मैं बताऊं कि यहां पर जो कंट्रोलिंग टार्क आप देख रहे हैं थीटा, आपके दिमाग में ये भी क्वेश्चन आएगा क्या ये साइन थीटा पे डिपेंड नहीं करेगा? बिल्कुल, एक आपका होता है tau C is directly proportional theta और एक आपका होता है tau C directly proportional sine theta, ये अलग अलग चीज है। ऐसे समझिए, कंट्रोलिंग टार्क अगर आपकी स्प्रिंग यूज कर जाती है तो उस समय कंट्रोलिंग टार्क जो आपका हुआ थीटा पे डिपेंड करेगा। अगर स्प्रिंग के स्थान पर, अगर आप स्प्रिंग के स्थान पर, स्प्रिंग के स्थान पर ग्रेविटी कंट्रोल का यूज करते हैं तो आपका जो टाउ सी होगा साइन थीटा पे डिपेंड करेगा। ओके, इस चीज का समझिएगा। तो यहां पर क्या कर रहा है, स्प्रिंग लगाया गया है, इसलिए जो आपका टाउ सी होगा वो आपके थीटा पर डिपेंड कर रहा है। दूसरा पॉइंट, यहां पर जब टाउ सी और ये दोनों आपके इक्वल हो जाएंगे, और नेक्स्ट पॉइंट ये आपको यहां पर दिया गया कि जो आपकी कुंडली है वो आपकी धारा के, मतलब आपकी कॉइल है उसमें जो, मतलब आपकी जो कॉइल में करंट फ्लो हो रही है, जो आपका डिफ्लेक्शन हो रहा है थीटा, वो कॉइल की करंट पर डिपेंड कर रहा है, तो इसलिए आपका जो स्केल है वो सम है। इसका मतलब क्या हुआ, यहां पर जो आपका थीटा है दोस्तों वो आई पर डिपेंड कर रहा है। अगर आपने मूविंग, ये क्या है, ये moving coil है, और जब हमने आपको मूविंग आयरन पढ़ाया था, क्या पढ़ाया था दोस्त, इससे जस्ट पहले हमने मूविंग आयरन, उसमें जो आपका थीटा था वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके था, आई स्क्वायर के। इसका रीजन क्या था, तो इसीलिए वो थीटा जो आपका डिफ्लेक्शन था वो आई स्क्वायर के समानुपाती था, इसलिए उसका स्केल क्या था, जो उसका पैमाना था वो सम नहीं था, वो यूनिफॉर्म नहीं था, वो नॉन यूनिफॉर्म था। लेकिन इसका जो पैमाना होता है मूविंग आयरन का वो सम होता है। सम का मतलब आपका क्या होता है, यूनिफॉर्म होता है। और यूनिफॉर्म का मतलब अगर आपका ये स्केल है, अगर आपका जीरो यहां पर है तो आपका चार के पॉइंट के बाद आपका यहां पर वन होगा, फिर फोर पॉइंट के बाद ही आपका टू होगा, फिर फोर पॉइंट के बाद आपका थ्री होगा, मतलब सभी के बीच डिस्टेंस आपकी क्या होगी, इक्वल। अगर यहां पर यूनिफॉर्म, नॉन यूनिफॉर्म होगा, आपका सम नहीं होगा, तो आपका जीरो यहां पर है, वन यहां होगा, टू आपका यहां पर आपका बहुत गैप हो जाएगा, फिर आपका इस प्रकार से आगे बढ़ता जाएगा। रीजन यहां पर यही है कि वहां पर थीटा जो था डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आई स्क्वायर के था, अर्थात थो-, आपकी करंट थोड़ा से बढ़ने पर उसके स्क्वायर में डिफ्लेक्शन होता था, तो वहां पर पैमाने पर इफेक्ट पड़ता था। और यहां पर जो है वो थीटा आपका आई के समानुपाती है। कौन, मूविंग आयरन। मूविंग अगर कॉइल की बात करेंगे तो theta is directly proportional I, जिसकी अभी हम बात कर रहे थे, और अगर हम बात करेंगे मूविंग आयरन की तो theta is directly proportional I square, इसीलिए इसका आपका पैमाना जो होता है मूविंग कॉइल का वो आपका यूनिफॉर्म होता है। चलिए एडवांटेज की अगर बात करें मूविंग कॉइल की तो इसमें क्या होता है, इसमें आपका 270 डिग्री तक आपका फैला हुआ सम स्केल, 270 डिग्री का मतलब आपका इस प्रकार से ये पूरा स्केल होता है। ये कितना हुआ, अगर आप ऐसे देखेंगे तो आपका ये 90 और ये आपका 90, ये दोनों कितना होगा टोटल 180 होता है। जैसे आप चांदा का यूज करते हैं तो 180 डिग्री का होता है, तो वहां पर अगर ये समझिए 270 की बात कर रहे हैं, मतलब यहां पर आपका पूरा पैमाना 270 तक का आपका होता है, ठीक है। अब आप समझ चुके होंगे एक सौ सत्ती, एक सौ अस्सी तो ये आपका हो गया टोटल यहां से यहां तक, और आगे आप बढ़ा लीजिए तो 270 आपका डिग्री तक फैला हुआ स्केल होता है किसका, मूविंग आयरन का। मूविंग आयरन नहीं, मूविंग कॉइल। चूंकि हम बात आज कर रहे हैं दोस्त, किसकी बात कर रहे हैं, मूविंग कॉइल की बात कर रहे हैं। ओके, तो यहां पर पहला पॉइंट तो ये आपका हुआ। नेक्स्ट पॉइंट ये है दोस्त कि इसमें आपका विद्युत शक्ति का शोषण कह सकते हैं लॉस आपका इसमें कम होता है। नेक्स्ट, इसका आपका जो टार्क होता है, टार्क का अनुपात हाई होता है। इसमें कह सकते हैं टार्क और भार का जो अनुपात होता है वो आपका हाई होता है, और ये उपयंत्र सुग्राही होते हैं। ये उपयंत्र आपके मतलब आपके जो मूविंग आयरन है उससे मूविंग कॉइल आपका बेटर होता है, ये आपके उससे क्या होते हैं, बेटर होते हैं, और इनका जो आपका टार्क और आपका वेट का रेशियो जो होता है वो हाई होता है। नेक्स्ट पॉइंट दोस्त इसमें है कि इसमें चलतंत्र में लौ भाग ना होने के कारण इसमें हिस्टेरिसिस हानि नहीं होती है। सबसे इंपॉर्टेंट आपका ये पॉइंट है कि आपका मूविंग, आपके moving coil instrument में कोई भी हिस्टेरिसिस हानि नहीं होती, चूंकि जो आपका चलतंत्र है उसमें लौ भाग नहीं है। चलतंत्र का मतलब आप समझ रहे हैं, जो मूविंग कॉइल है उसमें कोर तो घूम नहीं रहा है, उसका जो एल्यूमिनियम है, जो आपका एल्यूमिनियम है, यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ, जो आपका यहाँ पर ये आपका है, ये कोर तो आपका घूम नहीं, जो आपका सॉफ्ट आयरन यूज किया गया है वो आपका मूव नहीं कर रहा है। मूव कौन कर रहा है, ये आपका जो है ये आपका मूव कर रहा है, उसके साथ कॉइल लगी है। तो कॉइल में यहां पर क्या होता है, हिस्टेरिसिस और आपका ईडी ये होता है आपकी कोर में। ओके, और कोर आपका यहां पर मूव नहीं कर रहा है, आपका मूव कौन कर रहा है, जो आपके आयरन के साथ जो आपकी कॉपर की पत्ती लपेटी गई, कॉपर वायर की जो कॉपर वायर को लपेटा गया है उसमें है। और आपका जो ईडी करंट लॉस होता है और हिस्टेरिसिस लॉस, ये आपके आयरन लॉस, अर्थात जो आयरन लॉस होते हैं वो आपके टू टाइप के होते हैं, एक आपका ईडी करंट लॉस होता है और आपका दूसरा कौन होता है, एक आपका दूसरा हिस्टेरिसिस लॉस होता है। और ये दोनों जो लॉसेस होते हैं ये आयरन लॉस के ही हैं, ये आयरन लॉस के दो भाग होते हैं। और आयरन लॉस किसमें होता है, आयरन कोर में होता है। भाई आयरन है मतलब लोहा है, लोहा में कौन होगा, आयरन में आयरन लॉस होता है। और आयरन लॉस दो प्रकार के होते हैं, एक ईडी और दूसरा हिस्टेरिसिस। ओके, लेकिन यहां पर आपके हिस्टेरिसिस लॉस आपका नहीं होता किसमें, चलतंत्र में, चूंकि चलतंत्र आपका जो है वो क्या है, वो आपका जो एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम आपका मूव कर रहा है। ओके, इस चीज को समझिएगा, लौ भाग में आपका कोई भी हिस्टेरिसिस लॉस नहीं होता। अगर हम इसके डिसएडवांटेज की बात करें तो सबसे पहला इसका डिसएडवांटेज ये उससे है कि चल लौह टाइप उपयंत्रों की अपेक्षा इनकी संरचना नाजुक और अपेक्षाकृत उलझन युक्त होती है। इसका मतलब यहाँ पर यह है दोस्त कि इनका मतलब नाजुक मतलब ये कमजोर होते हैं उनकी तुलना में, और अपेक्षाकृत उलझन युक्त मतलब बहुत ज़्यादा इसमें आप जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं कि इसमें बहुत ज़्यादा इसका अरेंजमेंट होता है। ठीक है, छोटे छोटे यहाँ पर चीज़ों को यहाँ पर मेंशन किया गया, लेकिन मूविंग आयरन में बहुत सारी सिंपल चीजें होती है, उसमें ज्यादा आपको तीन पांच यहां पर नहीं होता। ठीक है, तो यहां पर आप ये समझ रहे हैं कहां पॉइंट गया दोस्त, एक मिनट, ये है आपका चलतंत्र में आपका जो होता है उसमें क्या होता है कि बहुत उलझन युक्त चीजें नहीं होती, बहुत ज़्यादा इधर उधर वायर कह सकते हैं या फिर उसमें कम चीज़ें लगी होती हैं। ठीक है, इसमें आपका क्या होता है, इसमें आपका केवल सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये भी आपका है, इसमें केवल डीसी ही उपयोग किया जाता है, एसी परिपथ इसमें यूज नहीं किया जाता। एसी परिपथों में आप इसे यूज नहीं कर सकते, केवल ये डीसी सप्लाई के लिए इसे यूज किया जाता है। ये चीज़ आप यहाँ पर समझिएगा। नेक्स्ट पॉइंट, यहाँ पर आपको तीसरा पॉइंट ये बताया गया दोस्त कि नियंत्रण कमानी के प्रभाव के धीरे धीरे क्षीण हो जाने, धीरे धीरे क्षीण हो जाने तथा स्थायी चुंबकत्व के भी धीरे धीरे क्षीण हो जाने के कारण इसके जीवन के बढ़ने के साथ साथ परिशुद्धता में अर्थात इसकी जो एक्यूरेसी है वो आपकी कम हो जाती है। सिंपल सी बात है, जब आपका जो आपका पॉइंटर है, जो आपका पॉइंटर है बार बार जब आगे जाएगा तो आपकी स्प्रिंग क्या होगी, कंप्रेस होगी, दबेगी, और फिर से जब आपका लाइट आपका कट कर देंगे तो अर्थात सप्लाई से हटा देंगे, फिर से आपका ये जो आपका डिफ्लेक्शन है वो आपका मतलब पॉइंट जीरो पर आ जाएगा आपका पॉइंटर, तो फिर से आपकी स्प्रिंग ओपन हो जाएगी। तो बार बार वो स्प्रिंग के कंप्रेस होने और ओपन होने के कारण वो आपकी स्प्रिंग एक समय के बाद उसकी जो है ना मतलब एक रहते हैं उसकी एक्यूरेसी कह सकते हैं या इफिशियंसी उसकी कम हो जाती है। दूसरा पॉइंट ये बताया गया स्थायी चुंबकत्व के धीरे धीरे जो आपने परमानेंट मैग्नेट का यूज किया है उसका भी समय के साथ क्या होता है, परमानेंट मैग्नेट की जो कह सकते हैं उसकी क्वालिटी है वो आपकी धीरे धीरे कम हो जाती है, परिशुद्धता उसकी एक्यूरेसी खत्म हो जाती है। इस प्रकार से आपके जो इंस्ट्रूमेंट है उसमें आपकी तीन कमियां होती है मूविंग कॉइल में। पहला आपका ये है दोस्त कि जो चलतंत्र है वो आपका उलझन युक्त होता है, थोड़ा नाजुक भी होता है, कमजोर होता है मूविंग आयरन की तुलना में। दूसरा पॉइंट है कि इसमें डीसी का यूज कर सकते हैं, एसी के परिपथों में इसे यूज आप नहीं कर सकते। नेक्स्ट पॉइंट ये है दोस्त कि इसमें आप जो स्प्रिंग का यूज करेंगे तो स्प्रिंग के यूज करने से होगा क्या कि एक समय के बाद आपकी स्प्रिंग ढीली हो जाएगी या कह सकते हैं बार बार होने से उसकी एक्यूरेसी खराब हो जाएगी। एक तो ये आपका है, और इसी के साथ ये भी है दोस्त कि जो आपने परमानेंट मैग्नेट यूज किया है उसका भी समय के साथ वो उसका जो कह सकते हैं जो उसकी क्षमता है वो अब धीरे धीरे क्षीण हो जाएगी, जिससे आपकी एक्यूरेसी आपके इस इंस्ट्रूमेंट की कम हो जाएगी। किसकी, moving coil instrument की। ये सारी चीज़ें हमने मेंशन की। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आए, चीज़ें आपको समझ में। अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।